प्रोटीन्स फ्रेयर में जितना भी ब्लड है जितना भी फ्लश यानि मास है जितना भी ने बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं चाहे वो नाकून हो चाहे हो हमारे बाल हो वो सबी चीजों के लिए बनने का काम प्रोटीन करता है जैसे आपने देखा होगा मकान बनाते समय हमें इंटों की ज़ुरत होती है, तो इसी तरीके से प्रोटीन हमारे बिल्डिंग ब्लॉक्स, शरीर के जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं, जैसे मकान के बिल्डिंग ब्लॉक्स के होगे इंटे, तो प्रोटीन हमारे शरीर में इ जिसमें से 9 essential हैं, 9 वो जरूरी essential amino acids हैं जो हमें हमारे भोजन से लेने होते हैं और 11 amino acids ऐसे होते हैं जिनने हमारा शरीर खुद से बनाता है Basically, protein हमारे building block का काम करते हैं और इसके साथ हमारे शरीर में जितने भी hormones हैं और enzymes हैं आपने सुना होगा जिन लोगों को sugar हो जाती है, उन लोगों को insulin लेना पड़ता है, आपने सुना होगा अकसर तो insulin क्या है? Insulin एक हार्मोन है जो हमारी pancreas हमारे शरीर में खुद से बनाती हैं लेकिन diabetic लोगों को अकसर ऐसा देखा जाता है कि उनकी pancreas proper मात्रा में insulin नहीं बना पाती है, तो उन्हें बहार से artificial insulin लेना पड़ता है एसे बहुत सारे तरह के अलग-अलग हमारे शरीर में hormones होते हैं, जो हमारे शरीर के अलग-अलग कामों को निर्धारित करते हैं और ठीक इसी तरीके से कुछ enzymes होते हैं, जो हमारे शरीर में अलग-अलग तरह के functions को अंजाम देते जैसे हमारा जो खाना पच्टा है, डाइजेशन जो होता है, उसमें बहुत सारे तरह के एंजाइम्स बहुत बढ़ा रोल प्ले करते हैं, आपने अक्सर सुना होगा, लोगों को कहा जाता है, कि दोपहर को खाना खाने के बाद थोड़ी सी दही ज़रूर खानी चाहिए, क्यो हमारे शरीर में लगबग, प्रती 1-gram, ट्रोटीन हमें रोझाना खाना होता है, जैसे मान लीजे किसी वेक्ती का वजन है 50 किलो, इसे कम से कम पचास ग्राम प्रोटीन रोजाना लेना चाहिए, अब प्रोटीन के जो हमारे सोर्स हैं, वो क्या-क्या है, अगर कोई नॉन वे में प्रोटीन मिल вас नinal को लोग लोग आटा मिक्स करके खाया करते थे चैके इसे थे तो उस्षाज बन जाता है पुरटीन का तो इस अर abortion का मिक्स लयानल जाता है तो इसे मिक्स लेन चाहिन थाया कैना च़ह को सोते हैं ये भी एक अच्छा सोर्स होते हैं प्रोटीन का तो अगर हम प्रोटीन सही मात्रा में लेंगे तो उसके हमारे शरीर में क्या-क्या फायदे होंगे पहली चीज हमारे शरीर की ग्रोथ ठीक होगी दूसरी चीज हमारे शरीर में हर्मोन प्रॉपर बनेंगे तीसरी ची करके हमारी स्किन वापस से रिपैर हो जाती है नोटिस की आपने ये काम कोन करता है ये काम प्रोटीन करता है तो हमारी स्किन स्वास रहेगी स्किन ग्लोइंग रहेगी और हमारे से एर ङसे में जतने भी हार्मोंस जितने भी एंजाइम से प्रापड तरीके से बंते रहेंगे हैं अक्सरा आपने सुना का निवाता है हार्मोन्स को बनने में तो हमें प्रोटीन अपनी डाइट में एडीशनल लेने चाहिए क्योंकि हमें नहीं पता कि हमारा जो प्रोटीन का सोर्स है वो कैसा है सही है या नहीं है हमारा शरीर उसे सिंथेसाइज कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है क्योंकि प्र प्रोटीन को पूरा करता है तो हम सभी लोगों को अपनी डाइट में प्रोटीन के सोर्सेज बढ़ाने चाहिए नमबर वर और ऐसा देखा गया है कि हमारे देश में ये एक सर्वे है हमारे देश में देश में से 8 लोग प्रोटीन की डिशियंसी का शिकार है दोस्तों बेहत जरुरी चाहिज है प्रोटीन हमारी बडी में ग्रोथ रेक्क्म्न को मेंटेन करने के लिए प्रोटीन बहुत महत्मुन भूमिका ने वाता है तो मैं आप लोगो को रेकमेंड करूंगा जैसे कहारी कंपनि करती है जो हमारा सोया महिलाओं को हर्मोनल डिसॉर्डर पाए जाते हैं उसके पीछे बहुत बड़ा सोर्स प्रोटीन डेफिशियंसी वी है तो खास करके महिलाओं को और जो ग्रोइंग चाइल है जो जैसे दस ग्यारा साल बारा साल इस तरह की एज ग्रूप के बच्चे उनको क्योंकि बाडी ग् होता है तो यह प्रोटीन है और इसको हम कैसे पूरा कर सकते हैं उसके बारे में मैंने आप से शेयर किया